इन दिनों corona virus से जूझ रहे हर इंसान के लिए immunity बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। प्राचीन काल से ही giloy को एक ayurvedic औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता रहा है। फायदों को देखते हुए हाल के कुछ सालों में अब लोगों में इसके प्रति जागरूकता बढ़ी है, एक अवेयरनेस हो गई है giloy के बारे में और अब लोग अपने घरों में ही बेल, giloy की बेल जो होती है उसे घरों में लगाने लगे हैं। हालाँकि अभी भी ज़्यादातर लोग giloy की पहचान ठीक से नहीं कर पाते हैं। हम आपको बता दें कि giloy की पहचान करना बहुत आसान है। इसकी पत्तियों का आकार जो होता है वो पान के पत्तों की तरह होता है। इसका रंग गाढ़ा हरा होता है। आप giloy को सजावटी पौधे के रूप में अपने घरों में भी लगा सकते हैं। giloy को गुड़ुची अमृता नामों से भी जाना जाता है। Ayurveda के अनुसार giloy की बेल जिस पेड़ पर चढ़ती है उसके गुणों को भी अपने अंदर समाहित कर लेती है। इसीलिए neem के पेड़ पर चढ़ी giloy की बेल को औषधि के लिहाज से बेस्ट माना जाता है। इसे neem giloy के नाम से जाना जाता है। giloy में गिलोइन नामक ग्लूकोसाइड और टीनोस्पोरिन, पामेरिन और टीनोस्पोरिक एसिड पाया जाता है। इसके अलावा giloy में copper, iron, phosphorus, zinc, calcium और मैग्नीज भी प्रचुर मात्रा में मिलते हैं। Ayurveda के अनुसार giloy की पत्तियाँ, जड़ें और तना तीनों भाग ही सेहत के लिए अधिक गुणकारी हैं। लेकिन बीमारियों के इलाज में सबसे ज़्यादा उपयोग giloy के तने या उसके डंठल का ही होता है। giloy में बहुत ज़्यादा मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, इन्फ्लेमेटरी और कैंसर रोधी गुण होते हैं। इन्हीं गुणों की वजह से ये बुखार, पीलिया, गठिया, डायबिटीज़, कब्ज़, एसिडिटी, अपच और यूरिन रिलेटेड रोगों से आराम दिलाती है। बहुत कम दवाइयाँ, औषधियाँ ऐसी होती हैं जो वात, पित्त और कफ तीनों को नियंत्रित करती हैं। giloy उनमें से एक है। giloy का मुख्य प्रभाव जो है वो टॉक्सिन यानी विषैले जो हानिकारक पदार्थ होते हैं उन पर पड़ता है और ये हानिकारक टॉक्सिन से जुड़े रोगों को ठीक करने में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल निभाता है। आमतौर पर giloy का सेवन आप तीन रूप में कर सकते हैं, giloy का सत्व यानी giloy juice या giloy स्वरस और giloy चूर्ण। वैसे आजकल बाज़ार में giloy सत्व और giloy juice आसानी से उपलब्ध है, आप ले सकते हैं। बीमारियों को दूर करने के अलावा शरीर में immunity बढ़ाने के लिए giloy के बहुत फ़ायदे हैं। तो giloy सत्व या giloy juice जो है उसका नियमित सेवन जो है, अगर आप इसे नियमित रूप से लेते हैं तो वो आपकी immunity पावर को बढ़ाता है। इसमें सर्दी ज़ुकाम जैसी कई तरह की प्रॉब्लम से बचाव होता है।
इससे आपकी immunity बढ़ेगी और आप corona से बच सकेंगे। giloy को ज्वरनाशक यानी बुखार को ख़त्म करने वाला भी कहा जाता है। giloy आंखों की रोशनी बढ़ाता है, पाचन को तंदुरुस्त रखता है, डायबिटीज़ में बहुत फ़ायदेमंद है, मोटापा को दूर करने में मदद करता है, immunity बढ़ाता है और सर्दी खांसी को दूर भगाता है।